बस ये तीन काम आज से ही करना शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए आपके शरीर में जमा जितनी भी बीमारियां हैं उनसे आपको छुटकारा ज़रूर मिलेगा। ये कौन सी हैं तीन चीज़ें जो आपको करनी है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। नमस्कार, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर मधु आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसी तीन चीज़ें जिनका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर को हेल्दी बना सकते हैं, अपनी उम्र को एक जगह पर रोक सकते हैं और 50 की उम्र में भी 25 का देख सकते हैं। कैसे हो सकता है ये गजब सा चमत्कार, आज की इस वीडियो में हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा और सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम बात कर रहे हैं ऐसी तीन चीज़ों के बारे में जिन्हें अगर आप करना शुरू कर देते हैं तो आपका शरीर भी मजबूत होता है, बॉडी डिटॉक्स होती है, शरीर में जमा गंदगी बाहर निकलती है और आपको ढेरों लाभ मिलते हैं। सबसे पहला काम ये है कि आपको अपनी डाइट में ऐड करनी है फल, लेकिन उनमें से भी कौन सा फल ऐड करना है ये भी बताएंगे। फल का जो टाइमिंग होता है डाइजेशन का वो सबसे कम होता है, यानी कि फल हर दो से तीन घंटे में पच जाते हैं और फिर से आपको भूख लगने लग जाती है। और इतने कम टाइम में जब ये पचते हैं तो शरीर को इसके पूरे फायदे मिलते हैं, क्योंकि अगर आप एक तरीके से देखें तो ये एक जीवित भोजन है जो हमें प्रकृति से मिलता है। जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम भी एक जीवित प्राणी हैं और ये भी एक जीवित भोजन है, तो ये हमें कई गुना एनर्जी देता है। अगर आप डेड फूड खाते हैं या फिर पैकेट बंद या डब्बे बंद खाने का इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमें उसी तरह की एनर्जी मिलती है। बट उसी जगह पर अगर आप प्रकृति के द्वारा दी गई चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं और एज it is चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जैसे प्रकृति हमें देती है, बिना पकाए, बिना नमक, बिना मसाले के, तो ये आपको कई गुना ज़्यादा फायदे देता है। इन्हीं में से फल एक ऐसे हैं जिनको डाइजेस्ट करने में आपके पेट को सबसे कम मेहनत लगती है और फ़ायदे कई गुना ज़्यादा मिलते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं संतरे के बारे में। अगर आप संतरे को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपके शरीर में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा बढ़ जाती है, क्योंकि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। इसके अलावा इसमें और भी ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं जिसके लिस्ट यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। संतरे का इस्तेमाल करने से खून जो है वो तेज़ी से साफ होता है। इसके अलावा अगर बहुत लंबे समय से सर्दी, खांसी, जुकाम या कमज़ोर इम्यूनिटी से परेशान हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलता है। अगर आप अपनी डाइट में सिर्फ संतरे को, यानी कि और फलों को नहीं भी ऐड कर पा रहे हैं, सिर्फ संतरे को तीस दिन के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं तो इसके जो आपके शरीर के लिए फ़ायदे होंगे वो आपको प्रत्यक्ष देखने के लिए मिलेंगे। इसके लिए मेरे बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप इसके फ़ायदे देखेंगे तो आप खुद आकर के मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्योंकि संतरे का इस्तेमाल करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है, स्किन साफ होती है। इसके अलावा बहुत लंबे समय से डाइजेशन से रिलेटेड कोई समस्या है तो वो दूर होती है, आपकी इम्यूनिटी कई गुना बढ़ जाती है, सर्दी खांसी जुकाम से आपको छुटकारा मिलता है।
और अगर आप बहुत लंबे समय से आप ब्लड के इन्फेक्शन से परेशान हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलता है। बाल आपके बहुत अच्छे हो जाते हैं और आपके शरीर को ढेरों लाभ मिलते हैं। आपने जो पहली चीज़ करनी है वो ये कि अपनी डाइट में आपने संतरे का इस्तेमाल करना है, ये आपको बेहद लाभ देगा। सुबह के समय में यानी कि अपने ब्रेकफास्ट में या फिर लंच में या शाम को चार बजे से पहले आप दो से तीन संतरे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। दूसरी जो चीज़ है वो है शहद। शहद एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और आपके शरीर को डिटॉक्स करने में, शरीर में खून को बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है। जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो शरीर में जमा गंदगी साफ होती है, चाहे वो आंतों की गंदगी हो, लीवर की गंदगी हो या किडनी की गंदगी हो। इन सारी गंदगी को साफ करके शहद आपके शरीर को बिल्कुल एकदम नया और साफ सुथरा बना देता है। तो इसलिए अगर आप अपने शरीर को डिटॉक्स करना चाह रहे हैं या फिर आप दवाइयाँ खा खा करके परेशान हो चुके हैं, आपको अपने शरीर को साफ करने के लिए कोई एक ऐसी औषधीय इंग्रेडिएंट नहीं मिल रहा है, तो आप लगातार पंद्रह दिन के लिए शहद का इस्तेमाल गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट करके देखिएगा, ये आपको गजब के फायदे देने वाला है। इससे आपकी स्किन भी साफ होगी, आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी, जोड़ों के दर्द में आपको आराम होगा और गले में इन्फेक्शन आपका ठीक होगा। अगर आपको डाइजेशन से रिलेटेड कोई भी किसी तरह की समस्या है तो वो भी दूर होगी और भी ढेर सारे लाभ आपको इसके मिलेंगे। तीसरा जो जरूरी काम आपको करना है वो ये कि अगर आपने अपने शरीर को अंदर से साफ कर लिया, डाइट में आपने संतरा ले लिया, दोनों चीज़ें तो कंप्लीट हो गई, लेकिन हम बात करते हैं अब बाहरी आवरण के बारे में। यानी कि आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि हमारे शरीर में छोटे-छोटे से छिद्र होते हैं जिनके थ्रू हमारे शरीर के अंदर और भी चीज़ें जाती हैं। बॉडी वहाँ से भी आप डिटॉक्स कर सकते हैं जो कि पसीने के द्वारा डिटॉक्स होती है। तो आप फिजिकल एक्टिविटीज़ ज़रूर कीजिए रोज़ाना बीस मिनट, पच्चीस मिनट, तीस मिनट, जिससे आप पसीने के द्वारा बॉडी को डिटॉक्स कर सके। इसके अलावा अगर आपको स्किन पर किसी भी तरह की कोई भी समस्या है, चाहे वो दाद है, खाज है, खुजली है, मुहासे हैं या फिर किसी भी तरह का स्किन इन्फेक्शन है, तो इसके लिए आपको एक लेप बता रहे हैं जिसका इस्तेमाल लगातार एक हफ्ते तक आपने करना है, आपको गजब के फायदे मिलेंगे। इस लेप को बनाने के लिए पचास फीसदी मिट्टी का इस्तेमाल करना है। साफ सुथरी मिट्टी हो, जैसे जमीन के ऊपर की मिट्टी होती है उसको खोद लीजिएगा, ऊपर का हिस्सा आप अलग कर दीजिएगा, नीचे से आपको मिट्टी निकालनी है। उस मिट्टी को आप लीजिएगा और इसके साथ आप इस्तेमाल करेंगे थोड़ी मात्रा में चंदन पाउडर का। अगर आपको चंदन पाउडर मार्केट में जो पैकेट में बंद होकर के मिलता है आप उसके बारे में सोच रहे हैं तो वो बिल्कुल नहीं लेना है, वो कोई फ़ायदा नहीं करने वाला है। चंदन की लकड़ी का पाउडर किसी आयुर्वेदिक स्टोर पर आपको मिल जाएगा, वो शायद आपको काम कर जाए, किसी अच्छी क्वालिटी का आप ले सकते हैं, या फिर चंदन की लकड़ी ही आपको मिल जाती है, उसको आप कूट छेद करके उसका पाउडर अगर बना सकते हैं तो वो सबसे बेहतर रहता है। इसके अलावा आप इसमें इस्तेमाल करेंगे थोड़ी मात्रा में देसी गाय का घी या फिर अच्छी क्वालिटी का नारियल का तेल, आपने इसके अंदर थोड़ी सी बूंद यानी कि आठ से दस बूंदें आपने इसके अंदर वो डाल देना है। इसके अलावा आप ऑर्गेनिक कपूर का इस्तेमाल करेंगे। ऑर्गेनिक कपूर भी किसी आयुर्वेदिक स्टोर पर आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। पंद्रह से बीस आपने लेने हैं नीम के पत्ते। इन सारी चीज़ों को आपने जो है अच्छे से पीस करके पेस्ट बना लेना है।
इस पेस्ट को आपने अपने पूरे शरीर पर लगाना है। अगर शरीर में कहीं पर भी किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन है तो उससे आपको ज़रूर छुटकारा मिलेगा। इस लेप को लगभग आपने आधे घंटे के लिए अपने शरीर पर लगा करके छोड़ देना है। इसके बाद नॉर्मल पानी से आप जो है अपने शरीर को साफ करें। शरीर पर अगर किसी तरह का दांत खाज खुजली की समस्या है तो ऐसे में साबुन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। शरीर से मेरा मतलब है बालों में इस लेप को नहीं लगाना है, चेहरे से लेकर के आप अपने शरीर के हर हिस्से में इसको लगाएंगे तो आपको बेहद लाभ मिलेंगे। इन छोटे-छोटे तीन काम को आप करके देखिएगा, गजब के फायदे आपको मिलेंगे। आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक किए बगैर बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि कम से कम चीज़ों के साथ में आप एक बेहतर और निरोगी जीवन जी सकें। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक हंसते मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Stay healthy, stay happy, bye bye, नमस्कार।